Welcome back to the channel guys. आज हम लोग बात करेंगे हमारे पड़ोसी Bangladesh को लेके। आप बोलेंगे फिर से क्या हो गया। ऑब्वियसली Bangladesh में जब से शेख हसीना ने रिजाइन किया है उससे बाद से हम लोग देखते हैं कि Bangladesh में कुछ ना कुछ चलता ही रहता है। प्रेजेंटली मेरा एक वीडियो ने किसी ने कमेंट किया था कि भैया आप लोग Bangladesh को लेके इतने इंटरेस्टेड क्यों हो, आप लोग India को संभालो। भैया आप हम लोग इतना अच्छा पड़ोसी है, हो सकता है कि आप लोग के दिल में कुछ हो, मगर ऑन the other side हम लोग जो है आप लोग को अपना बहुत ही अच्छा पड़ोसी मानते हैं अभी भी। ऑन the other side आप लोगों के जो लीडर्स अभी है वो लोग जो करते हैं वो थोड़ा सा हम लोग को दिल में चोट पहुंचता है, तो इसलिए एग्जैक्टली हम लोग जो है जो डेटा हम लोग को मिलता है उसको ही एनालिसिस करने का कोशिश करते हैं। तो प्रेजेंटली जो Bangladesh का इंटरिम गवर्नमेंट है, इसका अगर जितना देर ये काम किया है या फिर अगर हम लोग इससे पहले Bangladesh का जो गवर्नमेंट शेख हसीना जब रूल करती थी at that point of time जो गवर्नमेंट था, इन दोनों को कंपेयर करें तो हम लोग को एग्जैक्टली बहुत सारा क्वेश्चन अराइज होता है कि भाई ये जो चेंजेस है, मतलब Bangladesh में ये जो चेंजेस आया है, ये चेंजेस के पीछे एग्जैक्टली किसका हाथ है, या फिर Bangladesh में इतना सारा चेंजेस अचानक से आ गया तो आगे जाके Bangladesh कंट्री का क्या होगा। तो ये जो चेंजेस के वजह से बहुत सारा क्वेश्चन अराइज होता है। आप में से ही किसी ने कमेंट किया था जिसके लिए मैं उनको thanks कहना चाहूँगा, और आपका जो सारा क्वेश्चन है वो आज हम लोग डिस्कस करने का कोशिश करते हैं। पहला जो क्वेश्चन है कि भाई Muhammad Yunus का एग्जैक्टली क्या नॉलेज है, या फिर Muhammad Yunus का अगर हम लोग पास्ट में देखें वो कैसे कोई गवर्नमेंट को रन किया है, या फिर वो लीडरशिप क्वालिटी उनमें क्या है जो आगे जाके Muhammad Yunus अभी Bangladesh का इंटरिम गवर्नमेंट को अकेले संभाल रहा है। दूसरा क्वेश्चन है Muhammad Yunus जो इंटरिम गवर्नमेंट को अभी संभाल रहा है, अचानक से वो क्यों ऐसा स्टेप ले रहा है जो एंटी India है। हम लोग का तीसरा क्वेश्चन पे आता है, प्रेजेंटली Pakistan का जो आईएसआई है या फिर Pakistan गवर्नमेंट है या फिर China है या फिर US है, ये सारा जो कंट्रीज का सपोर्ट डिफरेंट टाइम में Bangladesh को मिलता आ रहा है, एग्जैक्टली अभी इनका स्टेटस क्या है ये भी डिस्कस करेंगे इसी वीडियो में। नेक्स्ट है what about SAARC conference, मतलब जो सार्क का कॉन्फ्रेंस होने वाला है Bangladesh में दिसंबर में, उसको लेके एग्जैक्टली क्या सोच है Bangladesh का या फिर उसमें क्या होगा। ऑन the other side एक और भी कंट्रोवर्शियल क्वेश्चन है जो है आपका सेंट मार्टिनी जो आइलैंड जिसपे US का नजर था, उसको लेके आगे जाके उसमें भी क्या होगा। तो एक एक करके क्वेश्चन का आंसर देने का कोशिश करते हैं। पहला जो क्वेश्चन था एग्जैक्टली Muhammad Yunus का क्या नॉलेज है या फिर Muhammad Yunus का क्या एक्सपीरियंस है पास में जिससे वो आगे जाके Bangladesh को रूल करने का कोशिश कर रहे हैं। नो डाउट Muhammad Yunus जो है वो काफ़ी इंटेलिजेंट एक इंसान है। उनका प्रेजेंट एज हो गया है 84 years. On the other side अगर देखा जाए उनके अपना उनका जो पूरा कैरियर है उनमें उनको डिफरेंट टाइम में डिफरेंट टाइप ऑफ जो अवार्ड्स है डिफरेंट कंट्रीज से भी मिला है। फॉर एग्जाम्पल 1978 में प्रेसिडेंट अवार्ड Bangladesh, 1985 में Bangladesh बैंक अवार्ड, 1987 में इंडिपेंडेंस अवार्ड, Nobel प्राइज 2006 में और 2009 में US से प्रेसिडेंशियल मेडल फॉर फ्रीडम। इसके अलावा भी बहुत सारा अवार्ड, हम लोग अगर काउंट करने बैठे तो एग्जैक्टली हम लोग पूरा दिन ही चला जाएगा या फिर पूरा वीडियो खत्म हो जाएगा, इतना सारा अवार्ड। तो no doubt he is one of the most intelligent person in Bangladesh.
और इकोनॉमिक्स एक ऐसा सब्जेक्ट है जिसमें सबसे जो तेज़ है Bangladesh में वो है आपका Muhammad Yunus, जिसके वजह से Muhammad Yunus को इतना सारा अवार्ड्स मिला। ऑन द अदर साइड अगर हम लोग पास्ट में देखें, Muhammad Yunus ने अपने तरफ से Bangladesh का जो मेजर प्रॉब्लम है उसको रिजॉल्व करने के लिए, जो मतलब गरीबी है उसको रिजॉल्व करने के लिए Muhammad Yunus ने अपने तरफ से Bangladesh में जो ग्रामीण बैंक है वो एस्टेब्लिश किया था। अब ये ग्रामीण बैंक का कॉन्सेप्ट में Muhammad Yunus ने अपने तरफ से एग्जैक्टली एक लोन प्रोवाइड करने का कोशिश किया था जो Bangladesh के सिटीजन्स है उन लोगों को, जिससे आगे जाके क्या होगा, जिससे आगे जाके Bangladesh के जो सिटीजन्स है वो लोग अपने तरफ से थोड़ा थोड़ा छोटा छोटा कोई बिजनेस सेटअप कर पाएगा और वही बिजनेस से जो प्रॉफिट होगा उससे वो लोग जो इंटरेस्ट है वो पे करेगा उस लोन का। On the other side government, Bangladesh government को वो लोग अपने तरफ से जो मेजर प्रिंसिपल अमाउंट है वो भी पे करेगा। आगे जाके वो अपने तरफ से Bangladesh में कोशिश किया था कि Bangladesh में ये जो इतना प्रॉवर्टी है इससे जो Bangladesh के सिटीजन है उन लोग को ऊपर लाने के लिए। तो नो डाउट अगर देखा जाए ये एक बहुत ही अच्छा स्टेप था उस टाइम में। इसके अलावा भी अगर हम लोग जो Muhammad Yunus के खिलाफ था उस टाइम में, मतलब शेख हसीना, उनका सुने या फिर उनका पार्टी का सुने या फिर उस टाइम में जो गवर्नमेंट थे उन लोगों का सुने, तो उन लोगों का कहना था कि Muhammad Yunus आगे जाके Bangladesh में एक सिस्टम सेटअप कर रहा था जिससे जो गरीब है उन लोगों से Muhammad Yunus हाई इंटरेस्ट पे पैसा उन लोगों को लोन में दे रहा था और आगे जाके ये लोन जो है वो तो चुकाना ही था गरीबों को। इसके अलावा भी अगर देखा जाए जो इंटरेस्ट है वो भी देना था गरीबों को। जो Bangladesh के जो गरीब है एग्जैक्टली वो लोग और भी आगे जाके गरीब हो जाते हैं इसके वजह से, और ये एक मेजर इशू होता Bangladesh में, जिसके वजह से शेख हसीना नहीं चाहती थी कि ये जो कॉन्सेप्ट है ये और आगे जाके फैले और Bangladesh में और भी मेजर कुछ प्रॉब्लम क्रिएट हो। अब ये जो दो स्टेटमेंट है एग्जैक्टली कौन सा बात सही है, जिसमें Muhammad Yunus जो बोला कि मैं Bangladesh के सिटीजन्स के भलाई करना चाहता हूँ वो सही है, या फिर जो शेख हसीना का है कि भाई Muhammad Yunus Bangladesh के सिटीजन्स के अंदर से और भी पैसा निकालना चाहता है वो सही है, एग्जैक्टली किसी को पता नहीं। आज के डेट में अगर देखें इसको लेके जो डिफरेंट पार्टीज है उन लोग का डिफरेंट व्यू है। ऑन द अदर साइड उस टाइम में Muhammad Yunus अपने तरफ से चाहता था कि वो लोग आगे पॉलिटिकल पार्टी बनाए और वो पॉलिटिकल पार्टी इलेक्शन में जीते और ये जो कॉन्सेप्ट है ये Bangladesh में पूरा फैले। मगर Bangladesh में अगर Muhammad Yunus का पूरा पॉलिटिकल कैरियर देखें तो वो जो पॉलिटिकल कैरियर था वो काफ़ी छोटा था। Muhammad Yunus Bangladesh के एक्टिव पॉलिटिक्स में 2007 से 2009 तक था, जिसमें वो 2008 में Bangladesh के पार्लियामेंट के मेंबर भी बने थे और उसके बाद उसका जो टर्म है एग्जैक्टली वो उन्होंने अपने तरफ से आगे जाके फिर से पॉलिटिक्स में Bangladesh में वो रहे नहीं। तो इसके पीछे हो सकता है कि शेख हसीना का हाथ हो, इसके पीछे यह भी हो सकता है कि Muhammad Yunus उस टाइम में जो पॉलिटिकल मूवमेंट था उसको हैंडल करने में कैपेबल नहीं था। तो जो भी है Bangladesh में कुछ ना कुछ रीज़न हुआ था। तो नो डाउट Muhammad Yunus का जो पॉलिटिक्स में अगर हम लोग देखें उस लेवल पे Muhammad Yunus एक्टिव नहीं है, या फिर सिर्फ पॉलिटिक्स को छोड़ के हम लोग अगर नेक्स्ट लेवल में जाते हैं, अगर पॉलिटिक्स में आप जीत जाते हैं, हो सकता है कि आप पीएम बन गए या फिर आपके पास इतना पावर हो गया कि आप एक इंटरिम गवर्नमेंट चला रहे हैं, मगर just having a knowledge in economics तो आपको इतना अथॉरिटी नहीं प्रोवाइड करता है कि आप एक कंट्री को चला पाए या फिर आप पॉलिटिकली एक कंट्री को संभाल पाए। On the other side internationally आप Bangladesh को रिप्रेजेंट करें, Bangladesh के ग्रोथ के बारे में सोचें, तो नो डाउट इससे भी बहुत सारा क्वेश्चन राइज करता है कि आगे जाके Bangladesh का क्या होगा, क्योंकि हम लोग को पता है कि Muhammad Yunus के पास एग्जैक्टली लीडरशिप क्वालिटी या फिर पॉलिटिकल लीडर एज ए उस लेवल पे उतना नॉलेज नहीं है। जो नॉलेज है वो किसी दूसरे पार्ट के लिए। अगर Muhammad Yunus Bangladesh के फाइनेंस मिनिस्टर बन जाता है at that point of time, वो अपना जो इकोनॉमिक्स का उनका जो बेस्ट नॉलेज है वो प्रोवाइड करता है, तो हो सकता है कि Bangladesh का जो इकोनॉमिक कंडीशन है वो और भी ज़्यादा तरक्की करता है, मगर वो तो नहीं हुआ। On the other side Muhammad Yunus interim government में अभी लीड कर रहे हैं और डिफरेंट टाइप ऑफ जो इश्यूज है Bangladesh का उसको अलग ही तरह से हैंडल कर रहे हैं, जिसके वजह से हम लोग जो India में है एग्जैक्टली इंडियंस को भी बहुत सारा प्रॉब्लम फेस करना पड़ रहा है, जो हम लोग को पहले जब शेख हसीना थी ये प्रॉब्लम हम लोग को फेस करना नहीं पड़ रहा था। तो आगे जाके इसमें क्वेश्चन अराइज करता है कि Muhammad Yunus कैसे Bangladesh को लीड करेगा या फिर Muhammad Yunus आगे जाके Bangladesh को कैसे रिप्रेजेंट करेगा दुनिया के सामने। अब आते हैं सेकंड क्वेश्चन पे कि Muhammad Yunus जब से इंटरिम गवर्नमेंट का हेड बना है तब कैसे वो India के अगेंस्ट में इतना सारा जो फैसला है वो ले रहा है। ऑन the other side अगर देखें उनका जो कहना है कि भाई India के साथ, India हम लोग के पड़ोसी है, India के साथ हम लोग को बहुत ही अच्छा रिलेशन मेंटेन करना है, एग्जैक्टली ये क्यों है? मतलब आप बोलते कुछ और है या करते कुछ और है। आप बोलेंगे भैया एग्जाम्पल तो ऐसा तो नहीं होता है। आप में से जो कोई भी Bangladesh से देख रहे हैं, हो सकता है कि आप लोगों को लगे कि भाई ये जो बोल रहे हैं इसका क्या वैलिड प्रूफ है। तो चलिए आपको एग्जाम्पल भी दे देते हैं। पहला जो है Muhammad Yunus का कहना था कि भाई India के साथ हम लोग को रिलेशन बहुत भी अच्छा करना है, आगे जाके India के साथ हम लोग मिलकर काम करेंगे, ऐसा बहुत सारा स्टेटमेंट आया था Muhammad Yunus के तरफ से। On the other side Bangladesh में जब फ्लड हुआ at that point of time Bangladesh में क्या कहा गया कि ये जो फ्लड है ये फ्लड के पीछे जिम्मेदार है India, क्योंकि India ने अपने तरफ से पानी छोड़ दिया है। इसको लेके आगे जाके फैक्ट फाइंडिंग टीम अपने तरफ से कंप्लीटली सर्च किया है और फैक्ट फाइंडिंग टीम का कहना है कि ये जो फ्लड हुआ था Bangladesh में इसमें India जिम्मेदार नहीं है, ये गलत है। ये पूरा जो इन्फॉर्मेशन है, ये सारा कुछ जो मीडिया में स्प्रेड किया गया है Bangladesh में, ये पूरा गलत इन्फॉर्मेशन है। सिर्फ यही नहीं, तस्लीमा नसरीन को आप शायद जानते हैं, उनका एक ट्विटर में पोस्ट आया था, एग्जैक्टली अभी एक हैंडल है, उसमें एक पोस्ट आया था जिसमें ये जो फ्लड में जो लोग अफेक्टेड है उन लोगों को बहुत सारा वॉलंटियर्स जो है अपने तरफ से खाना प्रोवाइड कर रहा था। वो लोग जो टी शर्ट पहने थे उसमें लिखा था आपके बच्चे को सिखाइए India से कैसे हेट करना है। आप सोच सकते हैं कोई अपना घर, कोई अपना सब कुछ खो दिया है, उसके बाद उसको दो बस दो टाइम का भी नहीं है एग्जैक्टली, उसके बाद थोड़ा सा उसको खाना मिल रहा है, उसमें भी उसमें वो लोग उसके दिमाग में कुछ इंजेक्ट कर रहे हैं। आपके बच्चे को सिखाइए कैसे India से हेट करना है। तो जैसे मैंने आपको कहा कि तस्लीमा नसरीन की तरफ से ये पिक्चर ट्वीट किया गया था और नो डाउट हम लोग जो India में है, हम लोग ये सोच के भी सोच भी नहीं सकते कि कभी कहीं फ्लड हो जाए और instead of providing them support, providing them food, आप लोग उनके दिमाग में कुछ डालोगे। तो ये सब सुनने के बाद आप बोल ही सकते हो कि भैया ऐसा क्यों हुआ एग्जैक्टली, Muhammad Yunus ये India के साथ जो रिलेशन है ये क्यों खराब कर रहा है। हम लोग को जैसे पता है कि Muhammad Yunus जो है US के बात सुन के चलता है। On the other side presently Bangladesh में US का इतना इंटरेस्ट के जो कारण है उसके पीछे एक ही कंट्री है, वो है China. क्योंकि US को चाहिए Bangladesh में एक लोकेशन जिस लोकेशन में बैठ के वो China के अगेंस्ट में अपने तरफ से सब कुछ हैंडल कर पाए। आगे अगर ज़रूरत होगा US चाहता है कि भाई वो लोकेशन हम लोग India के अगेंस्ट में ही यूज़ करेंगे, मगर India के साथ अभी रिलेशन अच्छा है US का, हो सकता है कि इन फ्यूचर जाके ये रिलेशन जो है ये डिटोरेट करे at that point of time. No doubt वो जो लोकेशन US को मिलेगा, अगर मिलेगा या नहीं मिलेगा वो कम्प्लीटली डिपेंड अलग बात है, वो लोकेशन को US ऑब्वियसली यूज़ करेगा। एग्जैक्टली इंडो पैसिफिक जो रीजियन है, साथ ही साथ India, China, ये सारा कंट्रीज के ऊपर नज़र रखने के लिए ये लोकेशन चाहिए US को। जब शेख हसीना Bangladesh में पीएम थी उस टाइम में ही US ने अपने तरफ से ये डिमांड किया था। जो सेंट मार्टिन आइलैंड था at that point of time Sheikh Hasina ने डिनाई कर दिया और उसके वजह से ही शेख हसीना को आज के डेट में ये सब झेलना पड़ रहा है। इसके अलावा भी अगर देखें Bangladesh के तरफ से आगे जाके इसीलिए रिलेशन को India के साथ ख़राब किया जा रहा है, क्योंकि US का कहना है कि भाई India के साथ अच्छा रिलेशन रहेगा तो हो सकता है कि India दो ठो क्वेश्चन पूछ ले कि भैया एग्जैक्टली ये क्या है, ये क्यों है, वो क्यों है। इससे अच्छा है कि भाई India से रिलेशन ही ख़राब कर दो और कोई भी अगर मतलब जो भी Bangladesh के साथ India का इतना लंबा रिलेशन है, अगर रिलेशन ख़राब कर दोगे तो ऑब्वियसली हम लोग को हेल्प मिलेगा। एग्जैक्टली US का मेन मोटो क्या है बोलिए तो US को एक ही चीज़ आता है, यूज़ एंड थ्रो। और US आज के डेट में Bangladesh को भी वही करना चाहता है। जैसे कि हम लोग पहले देखे सीरिया में या डिफरेंट कंट्रीज में, आज के डेट में Bangladesh को भी वही लॉलीपॉप US प्रोवाइड कर रहा है। तो अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे, जो सार्क का समिट होने वाला है दिसंबर 8 से 10 तक Bangladesh में, उसको लेके। हम लोग को पता है सार्क में 8 कंट्रीज है, जिसमें आपका अफगानिस्तान, Bangladesh, भूटान, India, मालदीव्स, नेपाल, Pakistan और साउथ एशिया है। तो एग्जैक्टली ये लोग एक साथ मिलने वाले हैं Bangladesh में दिसंबर में। नो डाउट इन लोगों के बीच में बहुत सारा टॉपिक को लेकर डिस्कस होगा। एग्जैक्टली क्या डिस्कशन होगा ये तो अभी से पब्लिक नहीं होगा, आगे जाके जब सार्क होगा उसके बाद ही हम लोग को पता चल जाएगा। मगर कुछ पॉइंट्स है जो हो सकता है कि आगे डिस्कस हो। एक one of the major key point है आपका सिक्योरिटी, दूसरा है कि डिफरेंट टाइप ऑफ कंट्रीज के बीच में जो इकोनॉमिक ट्रेड हो रहा है या फिर जो इकोनॉमिक बैरियर है उसको रिमूव कैसे करें, आगे जाके इकोनॉमिकली कैसे और भी कंट्री को आगे ले जाया जाए। इसके अलावा भी एक one of the major issue India raise कर सकता है जो क्रॉस बॉर्डर टेररिज्म है, क्योंकि वो वन ऑफ द प्रॉब्लम आगे हम लोग को देखने को मिलेगा, या फिर ऐसे अभी भी अगर हम लोग देखें वो one of the major problem grow कर सकता है।
तो आगे जब सार्क होगा उसके बाद ही हम लोग को ये सारा जो पॉइंट है ये क्लियर होगा कि एग्जैक्टली सार्क में क्या हुआ है। इसके अलावा भी जो नेक्स्ट क्वेश्चन था कि भाई सेंट मार्टिन आइलैंड प्रेजेंटली अगर हम लोग देखें Bangladesh के तरफ से एग्जैक्टली US के तरफ से ये कोशिश किया जा रहा है कि भाई इतना जल्दी नहीं कि हम लोग तो अभी इंटरिम गवर्नमेंट बनाए, ये इंटरिम गवर्नमेंट को थोड़ा सा रहने दो, उसके बाद जो सारा जो कंट्रोल है वो हम लोग के हाथ में आ जाए, उसके बाद हम लोग धीरे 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 करके आगे जाके हम लोग को एग्जैक्टली जो Bangladesh में चाहिए वो हम लोग कब्जा कर लेंगे। इससे पहले भी अगर हम लोग देखें US का डिफरेंट टीम Bangladesh में आ चुका है, वो लोग Bangladesh में डिफरेंट लोकेशन में भी ट्रैवल किए हैं। ऑन द अदर साइड अगर Bangladesh के तरफ से देखें बहुत सारा प्रोटेस्ट भी हुआ है रिगार्डिंग मतलब ये जो सेंट मार्टिन आइलैंड को लेके। आगे जाके Bangladesh के एक पार्ट है जो ये नहीं चाहता है, ऑन द अदर साइड एक पार्ट है जो Bangladesh के तरफ से चाहता है कि भाई हाँ हाँ US को दे दो, क्योंकि US तो हम लोग को इतना फंडिंग कर रहा है। US ने अभी कुछ दिन पहले ही आके Bangladesh में फिर से फंडिंग किया है, बहुत सारा कुछ अनाउंसमेंट किया है। तो आगे जाके अभी जो Muhammad Yunus है उनका काम है कि भाई ये जो सपोर्ट है एग्जैक्टली US को जगह देने का, ये Bangladesh के दिल में ग्रो करने के लिए। ऑन द अदर साइड एक दूसरा काम है, दूसरा काम है यह एंटी India सेंटिमेंट है उसको और भी ज़्यादा ग्रो करना। तीसरा काम है जो मिलिट्री चीफ है उनको हटाना, on the other side president को भी रिमूव करना, और जैसे तैसे करके Muhammad Yunus अपने हाथ में पूरा पावर लाने का कोशिश करे। फिर Muhammad Yunus जाके US को बोलेगा कि भाई हम लोग के हाथ में पूरा पावर है, Bangladesh का जो कंट्रोल है हम लोग के हाथ में, अब बोलिए आपको कौन सा जगह चाहिए, क्या चाहिए, नहीं चाहिए, सारा लिस्ट आप दे दीजिए, उस हिसाब से हम लोग फिर से कुछ ना कुछ प्लानिंग करेंगे। हाँ थोड़ा बहुत प्रोटेस्ट होगा वो हम लोग हैंडल कर लेंगे। इसके अलावा भी अगर कुछ मेजर कुछ होगा, जैसे कि हम लोग देखें कि जब भी आपका प्रेसिडेंट को हटाना था at that point of time वही सेम फार्मूला, पुराना जो स्टूडेंट प्रोटेस्ट था वही हम लोग फिर से चला देंगे, और ये सब करके हम लोग आगे जाके Bangladesh को भी Pakistan टू में कन्वर्ट कर देंगे। एग्जैक्टली फ्लो में मैं एक क्वेश्चन मिस कर दिया कि ये जो Bangladesh का कंडीशन है इसमें Pakistan, China, US का क्या व्यू है। आज के डेट में अगर देखें Pakistan बहुत खुश है, क्योंकि Pakistan का जो फॉर्मूला है कि भाई दुश्मन का दुश्मन हम लोग का दोस्त है। Bangladesh का आज के डेट में अगर कोई बेस्ट फ्रेंड है वो है Pakistan. क्यों? Pakistan को चाहिए कोई ऐसा कंट्री जो इकोनॉमिकली आगे जाके Pakistan बनेगा और उससे Pakistan अगर कुछ प्रॉफिट गेन कर पाए। Pakistan को लगता है कि आगे जाके Bangladesh जो है वो Pakistan टू बनेगा और इसके लिए जो भी हो सकता है Pakistan अपनी तरफ से करेगा। ऑफिशियली Pakistan को अगर देखें तो नो डाउट Pakistan का जो गवर्नमेंट है हम लोग को पता है कि एक भी गवर्नमेंट आज तक पाँच साल नहीं चला। On the other side Bangladesh में इंटरिम गवर्नमेंट है जो कभी भी चेंज हो सकता है, होगा या नहीं होगा वो भी पता नहीं। दोनों कंट्री के ऊपर जिनका हाथ है वो है आपका US का। इसके अलावा भी अगर देखें Pakistan का गवर्नमेंट का कहना है, एक कुछ रिपोर्ट आया था बीच में, उसमें सुनने को मिला था कि Pakistan जो है आगे जाके Bangladesh में इन्वेस्ट करेगा। बहुत ही अच्छा बात है भाई, Pakistan इन्वेस्ट कर रहा है दूसरा कंट्री में। एग्जैक्टली Pakistan ने अपना पॉलिसी चेंज कर लिया। पहले होता था कि Pakistan जिसके पास ही जाता था बोलता कि भाई आप कुछ पैसा दे दो, ई एम आई देना है, ई एम आई देना है, पैसा दे दो। अभी Pakistan बोला नहीं कि हम लोग भी Bangladesh में इन्वेस्ट करेंगे, ऐसा कुछ आया था। एग्जैक्टली कितना करेगा या नहीं करेगा ये जो रिपोर्ट आया था ये भी वैलिड है या नहीं, जो भी है। अगर Pakistan इन्वेस्ट करता है तो एक मेजर क्वेश्चन है कि फिर से क्या उन लोगों को एक और बेल आउट चाहिए, आईएमएफ क्या करेगा। तो जो भी हो सकता है कि US उन लोगों को कंट्रोल कर ले। इसके अलावा भी अगर देखें Pakistan के जो संगठन है एग्जैक्टली, अब अगर आईएसआई को ले ले या Pakistan के जितने भी टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन है वो लोग को तो बहुत खुशी मिल गया क्योंकि वो लोग इंटरनेशनली नेक्स्ट लेवल पे जा रहे हैं। जो छोटा मोटा संगठन था वो लोग भी आज के डेट में अगर आप Bangladesh में ढूंढे, अपना जो ब्रांच ऑफिस है Bangladesh में खोल दिया है। On the other side Bangladesh का जो इंटरिम गवर्नमेंट है, जो टेररिस्ट Bangladesh में पहले बाढ़ के पीछे हुआ करता था, जेल में हुआ करता था, उन लोगों को भी निकाल दिया है। तो वो लोग ऑलरेडी वहाँ अपना जो मतलब पूरा ऑफिस में पूरा जो हायर की है वो सेटअप कर लिया है। और Pakistan का कहना है कि भाई जो भी हो रहा है ये तो हम लोग पहले भी देख लिए है, आगे जाके क्या है, आगे हम लोग का जो यहाँ से Bangladesh से जो भी प्रॉफिट निकाल सकता है वो हम लोग निकालेंगे, फिर कंट्री को तो ऐसे ही खत्म होने वाला है, हम लोग भी बर्बाद हो रहे हैं, तो अब उन लोगों को कैसे हम लोग आबाद करें। नेक्स्ट आता है China. China के बारे में आप मैं बोलना चाहूँगा, प्रेजेंटली China का जो इन्फ्लुएंस है वो Bangladesh में वो थोड़ा सा घट गया है। अगर हम लोग पास्ट में देखें, China एक टाइम में Bangladesh में बहुत ज़्यादा फंडिंग कर रहा था क्योंकि China का उस टाइम जो व्यू था वो था एंटी India. अभी China का जो एंटी India व्यू है ये थोड़ा सा घट गया है। आप बोलेंगे हाँ भैया अभी तो आपने साइन करवा लिया है उसके वजह से आप ये बोलो, नहीं ऐसा नहीं है, China कभी सुधरेगा नहीं, China वो एंटी India होगा। मगर प्रेजेंटली अभी तीन चार साल आने वाले जो साल है उसमें China के पास और भी मेजर इशू है, ताइवान है, आपका US है, ये सब में China ज़्यादा परेशान है। On the other side China को ये भी पता है कि आज के डेट में वर्ल्ड के जो टॉप मोस्ट इकोनॉमी है, US से अगर पंगा लेगा at that point of time India का सपोर्ट China को ज़रूरत होगा, और रशिया भी यही चाहता है, इसलिए रशिया अपने तरफ से India China को एक साथ बंद के रखना चाह रहा है, जिसके वजह से China अभी जो है एग्जैक्टली एंटी India कुछ भी हो उसमें ज़्यादा इन्वेस्ट नहीं करेगा, इसलिए जो Bangladesh में फंडिंग है ये बंद हो गया है। ऑन द अदर साइड अगर देखा जाए, China का जो मेन डर है कि भाई Bangladesh का गवर्नमेंट अगर अलाउ कर देता और Bangladesh में अगर कोई लोकेशन US को परमानेंटली मिल जाता है तो China के लिए एक one of the major problem होगा। तो हो सकता है कि China आज के डेट में जो हम लोग देखते हैं कि Bangladesh में जो प्रोटेस्ट हो रहा है गवर्नमेंट के अगेंस्ट में, कोई भी प्रोटेस्ट अगर वो हिंदू इशू को लेके हो या फिर जो कोई भी प्रोटेस्ट है जो गवर्नमेंट के अगेंस्ट में उसको फंडिंग कर रहे हैं, मगर China अपने तरफ से ये क्लीन एंड क्लियर कोई फंडिंग भी करेगा ये सब मूवमेंट को तो कोई बोलेगा नहीं। ऑन द अदर साइड अगर देखा जाए, China प्रेजेंटली Bangladesh में एक ही चीज़ चाहता है कि भाई हसीना, शेख हसीना का जो गवर्नमेंट है वो फिर से फॉर्म हो जाए, जिससे आगे जाके China को थोड़ा सा राहत मिले और US Bangladesh में घुसना पड़े। अब आते हैं US को। US के बारे में आप क्या बोले, ये सब कुछ जो किया करा है ये सब कुछ US का ही है। US का मेन मोटो है भाई Bangladesh को यूज़ करो उसके बाद थ्रो कर दो। इसमें US ने देखा कि भाई हम लोग का जो फेवरेट है कोई एक पपेट बैठाना है Bangladesh में, US ने अपने तरफ से वो स्टेप भी ले लिया। शेख हसीना को बाहर निकालना था वो भी निकल गई। अभी जो मेजर क्वेश्चन है US का, भाई कितना जल्दी हम लोग को Bangladesh में अपना जो पावर है वो कम्प्लीटली एस्टेब्लिश कर सकते हैं। भले ही वो Bangladesh गवर्नमेंट बोले कि भाई इलेक्शन के थ्रू अगर इलेक्शन हो जाता है Bangladesh में तो हो सकता है कि US में कुछ प्रॉब्लम हो जाए, क्योंकि at that point of time chances बहुत कम है कि भाई ये जो सेम अमाउंट ऑफ पावर आगे जाके Muhammad Yunus के हाथ में हो, तो नो डाउट ये one of the major problem होगा। इसलिए US कभी भी नहीं चाहेगा Bangladesh में इतना जल्दी इलेक्शन हो। और जो Muhammad Yunus ने पहले भी कहा है कि हम लोग पाँच छः साल देख लेते हैं, उसके बाद अगर लगेगा तो हम लोग इलेक्शन करवा देंगे। अब ये पाँच छः साल में एग्जैक्टली US का जो किया करा है, US जो चाहता है ये पाँच छः साल के बीच में अपने तरफ से अपना जो लोकेशन है वो फाइनल कर ले। ऑलरेडी सेंट मार्टिनी जो आइलैंड है उसको लेके तो मतलब कंट्रोवर्सी शुरू ही हो गया। इसके अलावा भी अगर दूसरा कोई लोकेशन में बिना हाईलाइटेड हुए US आर्मी घुस सकता है at that point of time, ये सबसे जो बेस्ट होगा ये US के लिए। और इसके वजह से ही US ने ये सब कुछ फंडिंग कर रहा है। आज के डेट में अगर Bangladesh रन कर रहा है तो जो फंडिंग है वो मेनली आपका हो रहा है US की तरफ से। तो ये है एग्जैक्टली स्टैंड डिफरेंट कंट्रीज का। होपफुली ये वीडियो आपको अच्छा लगा। आप में से जो कोई भी ये वीडियो के लिए मतलब जो कमेंट किए थे वो मुझे बहुत ही अच्छा लगा, थैंक यू। आप ऐसे ही कमेंट कीजिए, मैं आप लोगों के लिए ऑब्वियसली वीडियो बना दूंगा। होपफुली ये वीडियो अच्छा लगा। और अगर कुछ मैं मिस आउट कर दिया तो प्लीज़ कमेंट करके बताइए, या फिर आगे अगर आपको कोई भी वीडियो देखना है तो प्लीज़ कमेंट कीजिए, मैं उस पर ज़रूर वीडियो बनाऊंगा। ये वीडियो देखने के लिए बहुत सारा धन्यवाद। नेक्स्ट टाइम मैं फिर से हाजिर हो जाऊँगा।